सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ दोस्तों कि जिस लोन एप्लीकेशन के बारे में मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों, बिल्कुल न्यू लोन एप्लीकेशन है। और यहाँ पर मुझे दोस्तों अप टू देख सकते हैं पचास हजार रुपए का यहाँ पर मेरा दोस्तों लोन अप्रूव हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों ना तो हमें इनकम प्रूफ देना पड़ा, ना तो हमें दोस्तों सिबिल स्कोर यहाँ पर मुझे जरूरत पड़ा, ना तो दोस्तों हमें bank statement देना पड़ा, कुछ भी दोस्तों यहाँ पर मुझे देने की जरूरत नहीं पड़ा। और यहाँ पर दोस्तों केवल आधार कार्ड और पैन कार्ड, दो डॉक्यूमेंट के बेसिस पर दोस्तों मुझे यहाँ पर देख सकते हैं पूरे पचास हजार रुपए का लोन दिया जा रहा है। तो इस लोन अमाउंट को कैसे आपको लेना है, क्या क्या प्रोसेस कंप्लीट करना है, पूरा चीज जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए मैं आपको बता दूं दोस्तों किस तरीके से लोन अप्लाई करना है, किस किस चीज का दोस्तों हमें ध्यान रखना होगा जिससे हमारा लोन अमाउंट जो है रिजेक्ट ना हो। और ये दोस्तों लोन अमाउंट जो है इंस्टेंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों तुरंत के तुरंत सेटल कर दिया जाएगा। अगर दोस्तों आप अच्छी तरीके से सारे प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं तो ये अमाउंट दोस्तों आपके बैंक अकाउंट के अंदर जो है तुरंत सेटलमेंट कर दिया जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाने वाला हूं। एंड यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मैं ये पैसा जो है बैंक अकाउंट के अंदर भी ट्रांसफर करके अभी मैं आप सभी को दिखाने वाला हूं। बस आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है और वीडियो को आपको स्टेप बाय स्टेप देखना है, वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं करना है। अगर आपको दोस्तों कोई दिक्कत लगे तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे आप फर्स्ट टाइम आओगे आप लोग, तो आने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। एप्लीकेशन को सबसे पहले तो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड डालने के बाद यहाँ पर सारा डिटेल जैसे डाल दोगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑफर दिखाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको शुरू से बिल्कुल न्यू लोन एप्लीकेशन में आप अप्लाई करके आपको दिखाऊंगा नया प्रोसेस से, क्योंकि दोस्तों मैंने यहाँ पर जो अप्लाई किया था मेरा तो दोस्तों लोन अप्रूव हो चुका है, लेकिन यहाँ पर मेरे पास एक और भाई आया हुआ है जो बोल रहा है सर मुझे पैसों की जरूरत है तो मुझे जो है लोन आप कहीं से दिला दो। तो उसी भाई का मैं यहाँ पर अभी लोन अप्लाई करने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों मैंने इस एप्लीकेशन से ऑलरेडी पहले से लोन लिया हुआ है। तो यहाँ पर मैं अभी उन भाई के लिए यहाँ पर जो है लोन अप्लाई करने वाला हूँ। तो जैसे फर्स्ट टाइम आओगे तो एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा। यहाँ पर आपको अप्लाई का ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों अप्लाई में क्लिक करते हैं तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर डाल करके रजिस्टर करना होगा। यानी कि दोस्तों सबसे पहले जो है आपको अपना मोबाइल नंबर डाल करके लॉगिन करना होगा। जैसे मोबाइल नंबर डाल करके लॉगिन करते हैं तो आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है, जिसमें दोस्तों देखते हैं आपका जो है यहाँ पर आइडेंटिटी, उसके बाद दोस्तों बेसिक इन्फॉर्मेशन और यहाँ पर दोस्तों इमरजेंसी कॉन्टैक्ट, उसके बाद ये पैसा डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट के अंदर। याद रखना है दोस्तों यहाँ पर जो है आपको किसी प्रकार का कोई सिबिल स्कोर की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, आईडी कार्ड इंफॉर्मेशन में क्लिक करेंगे। तो आपके सामने दोस्तों सबसे पहले जो है आपको अपने यहाँ पर एक सेल्फी अपलोड यहाँ पर करना होगा। अब काफी लोग मुझे कमेंट्स करेंगे, पूछेंगे कि सर एप्लीकेशन का क्या नाम है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं भाई, सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, पहले आप इस वीडियो को जो है स्टेप बाय स्टेप देखना, उसके बाद ही अप्लाई करना लोन को, ठीक है। क्योंकि दोस्तों अगर आप स्टेप बाय स्टेप नहीं देखोगे, आप डायरेक्ट अप्लाई करोगे तो कोई प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर काफी लोग क्या करते हैं कि जिस एप्लीकेशन का मैं रिव्यू करता हूँ, जिसमें मैंने आपसे को बोलता हूँ कि आपको यहाँ से लोन नहीं लेना है, उस एप्लीकेशन को गलती से जाकर के फटाफट से लोन अप्लाई कर लेते हैं, वीडियो को थोड़ा सा देखते हैं और जाकर के एप्लीकेशन का नाम के चक्कर में स्पीड को बढ़ा बढ़ा के देखते हैं और जाके फंस जाते हैं। तो ऐसा गलती आपको नहीं करना है दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है अपना सेल्फी यहाँ पर अपलोड करना है। एप्लीकेशन का क्या नाम है मैं आपको बता दूंगा, बस आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है और एप्लीकेशन का नाम मैं आपको रिवील कर दूंगा कुछ सेकंड्स के अंदर। पहले मैं सेल्फी अपलोड करता हूँ। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर जो है आपको अपना नाम डालना होगा, जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं नाम। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आईडी नंबर, आईडी नंबर में दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर पैन कार्ड का यहाँ पर आपको नंबर डालना होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर नाम डालना है, आईडी नंबर में पैन कार्ड का नंबर डालना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके सामने दोस्तों इस तरीके का डेट ऑफ बर्थ आपके आ जाएगा। यहाँ से जो भी हो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है आपका जेंडर मेल है या फीमेल है, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और सेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का फोटो क्लिक करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर इस तरीके का आप, आपको अपलोड करना होगा और यहाँ से दोस्तों आपको अपना जो है आधार कार्ड का फोटो क्लिक करके अपलोड कर देना है। तो चलिए मैं अपलोड कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ पेज इस तरीके का निकल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको जॉब टाइप यहाँ पर चूज करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि आप सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या आप एक स्टूडेंट वगैरह हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने काफी तरीके का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं कि जस्ट यहाँ पर दोस्तों हम लोग एक स्टूडेंट का यहाँ पर दोस्तों डालेंगे, या तो दोस्तों आप सेल्फ एम्प्लॉयड भी डाल सकते हैं या तो आप स्टूडेंट भी डाल सकते हैं। चलिए यहाँ पर हम सेल्फ एम्प्लॉयड में क्लिक करके सेट में क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों हम क्या करने वाले, सैलरी का ऑप्शन आपके पास आ जाएगा, सैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है पंद्रह हजार से लेकर के तीस हजार के बीच में सेलेक्ट करके सेट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना एजुकेशन लेवल को यहाँ पर पूछा जा रहा था, यहाँ पर मैं प्राइमरी स्कूल डाल देता हूँ, जिसके लिए यहाँ पर मैं अप्लाई कर रहा हूँ। उस भाई का यहाँ पर मैं पूरा डिटेल अच्छी तरीके से डाल रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद उसका वहाँ पर जो है आ, पूछा जा रहा है दोस्तों कि आप मैरिड हैं या आप मैरिड हैं। तो जिस भाई का यहाँ पर मैं लोन अप्लाई कर रहा हूँ दोस्तों वो जो है सिंगल है, तो इनको हम सिंगल में सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखते हैं नॉम नॉमिनी ऑफ, यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इस तरीके का काफ़ी तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप कुछ भी यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, दो तीन चार, तो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी यहाँ पर डालना है, व्हाट्सअप नंबर डालना है और आपको सबमिट के ऑप्शंस पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं इन सारे डिटेल को यहाँ पर मैं डाल देता हूँ दोस्तों। उसके बाद हम आगे देखते हैं कि हमें आगे उसके बाद हमें कौन सा हमें क्या डिटेल हमें डालना है, क्योंकि दोस्तों जो भी यहाँ पर मैं प्रोसेस आपको दिखा रहा हूँ, लाइव दिखा रहा हूँ, और इस एप्लीकेशन के अंदर आपको हंड्रेड परसेंट लोन मिल जाएगा। और आपको दोस्तों एप्लीकेशन का क्या नाम है उसको लेकर के आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है। पहले मैं पूरा प्रोसेस डाल के फिर कंप्लीट करता हूं। आगे मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों एप्लीकेशन का क्या नाम है, क्योंकि दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को ढूंढते रह जाओगे, कहीं पर भी आपको नहीं मिलेगा। मैं आपको यहाँ पर इसका बता सकता हूँ, बाकी आप कहीं नहीं ढूंढ पाओगे। तो चलिए पहले इसको हमें सारा डिटेल डाल के सबमिट करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका नंबर आ जाता है दोस्तों इमरजेंसी कॉन्टैक्ट। जैसे कि दोस्तों आपको पता होगा जो जितने भी दोस्तों अभी लोन एप्लीकेशन जितने भी अभी मार्केट में आए हुए हैं सभी लोन एप्लीकेशन की तरफ से दोस्तों हमें एक इमरजेंसी कॉन्टैक्ट वाला जो नंबर है दोस्तों वो हमसे यहाँ पर पूछा जाता है। अब इसका मतलब क्या है, क्या हमें यहाँ पर इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, काफी लोग इसको लेकर के कंफ्यूज रहते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ दोस्तों, उसके बाद मैं आगे आपको बताऊंगा इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर किस तरीके से ऐड करना है। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर जो है, आप यहाँ पर जो जिसका भी इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर देना चाहते हैं उसका यहाँ पर नाम डालेंगे, उसका कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे, उसका रिलेशन डालेंगे, आपका रिलेशन किस टाइप का है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों दूसरा में भी आपको सेम नंबर नहीं देना है। अब ये दोस्तों कंपनी जो आपसे कॉन्टैक्ट डिटेल ले रहा है, इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपको ये कंपनी इसलिए आपसे कॉन्टैक्ट डिटेल ले रहा है क्योंकि दोस्तों हो सकता है अभी आपको यहाँ पर इमरजेंसी है पैसों की, आप यहाँ से पैसे ले लेते हैं और आपको दोस्तों बाद में जब आपका काम निकल जाएगा तो अगर आप इस एप्लीकेशन को लोन नहीं रिपेमेंट कर पाते हैं तो आपको दोस्तों इसी नंबर पे आपको कांटेक्ट करके आपको जो है पेमेंट के लिए बोला जाएगा। हालांकि मैं आपको बोलूंगा दोस्तों अगर आप कहीं से भी लोन लेते हैं तो टाइम टू टाइम आप रिपेमेंट कर देना, उससे दोस्तों आपका क्रेडिट स्कोर बना रहेगा। लेकिन बहरहाल अगर आपको किसी भी कारण से लेट हो जाता तो इन्हीं इमरजेंसी कॉन्टैक्ट पे आपको कॉल कॉन्टैक्ट किया जाएगा। तो चलिए मैं कॉन्टैक्ट नंबर डाल के सबमिट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों फाइनली यहाँ पर जो है आपको अपना देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले ऊपर में आपको अपना आईएफएससी कोड डालना है। उसके बाद दोस्तों अकाउंट नंबर डालना है और यहाँ पर दोस्तों देखते हैं अप टू लोन, यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोन किस रीजन से लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैं मेडिकल को चूज करने वाला हूँ। आपको यहाँ पर दोस्तों कोई भी रीजन चूज करना होगा, उसके बाद सबमिट करना है। चलिए मैं यहाँ पर मैं अकाउंट नंबर डाल के सबमिट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों जितना लोन के लिए आपको यहाँ पर ऑफर रहेगा वो आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको अप्लाई में क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों मेरे लिए यहाँ पर जो ऑफर निकल करके आ रहा है दो हज़ार रुपये का, जिसका दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है बिल्कुल जीरो जीरो है। एंड यहाँ पर दोस्तों देखते हैं आपको जो है चौदह परसेंट का मुझे दोस्तों इंटरेस्ट लग रहा है और टोटल दोस्तों ये लोन अमाउंट मुझे सात दिन के लिए ही मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको रिक्वायरमेंट करूंगा, अगर आपको बहुत ही ज़्यादा पैसों की इमरजेंसी है तब जाकर के इस एप्लीकेशन से लोन लेना, क्योंकि दोस्तों ये एप्लीकेशन जो है सात दिन का ही फर्स्ट में आपको लोन देती है। तो अगर लोन लेना चाहते हैं तो आपको अप्लाई में क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपका लोन अमाउंट कितना आपका रिसीव होगा वो सारा चीज़ आपको देखने को मिलेगा, जो मेरे हिसाब से दोस्तों बहुत ही हाई इंटरेस्ट है और कम टाइम का यहाँ पर दोस्तों हमें टाइम यहाँ पर टाइम मिल रहा है। तो यहाँ पर मैं सजेस्ट नहीं करूंगा इस एप्लीकेशन से लोन लेना। अब रही बात दोस्तों एप्लीकेशन का नाम, तो चलिए मैं रिवील करता हूं। तो एप्लीकेशन का दोस्तों नाम है श्री लोन, जो बिल्कुल दोस्तों न्यू आया हुआ है। अगर आप लोग दोस्तों चाहो तो यहाँ से पैसे निकाल सकते हैं, लेकिन ये आपके रिस्क के ऊपर होगा। अगर दोस्तों आप हमारे माध्यम से लोन लेना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ, बेस्ट एप्लीकेशन का एनबीएफसी रजिस्टर्ड है और कमेंट बॉक्स में भी मैंने पिन कर दिया दोस्तों, एक हज़ार से लेकर के पूरे एक लाख रुपए तक का आपको लोन मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट कीजिए। इस एप्लीकेशन को अगर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्जी।